नवश्कार आप देख रहें NBC24 और मैं हूँ आर्तिबाला आपके साथ बिहार में इन दोनों भूमी सर्वेक्षन का काम जो है वो लागतार किया जा रहा है ऐसे में VC के जरिये भूमी सर्वेक्षन कारेो की समेक्षा जो है वो की जा रहे है तो आपको बता दे के से लेकर भूमी सर्वेक्षन मंत्री जो है दिलीब जस्वाल उनोंने भी कई तरह की बैठके की है और उनने साथ कहा है कि अपने कारे को इमानदारी पूरवक निभाएं लोगों को अगर कोई समस्याइं हो रही है तो उनके निदान को लेकर निस्पक्षता के साथ उनका निर्वाहन किया जाए क्यूंकि लोगों का भरोसा जो है वो जीतना इस दौरान बेहर जरूरी है एक अलग इमेज बननी चाहिए जो तरह से भूमी सर्वेक्षन का काम जो हो रहा है इस बीच कई फजीयतों का सामना भी सरकार को करना पड़ा है ऐसे में भूमी सर्वेक्षन मंत्री जो है दिलीब जैसवाल उन्होंने साब तोर पर कहा है कि अपनी इमांदारी और निस्पक्षता के साथ जो है वो काम किया जाए तब ही लोगों को काफी जादा सहूलियत हो इस बैठक में क्या कुछ हुआ है वो भी अवाकुबदार पिहार के ग्रामीन इलाकों में हो रहे भूमी सर्वे के दारान हो रहे विवाद को लेकर भूमी सुधार मंत्री डॉक्टर गलिब जैसवाल ने बैठक के दारान सरकारी दाइतों का निर्वहन इमांदारी से करने की बात कही है साथ ही कहा है कि आप न्याय की कुरसी पर बैठे हैं आपके किसी निर्ने से किसी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए इस सद्धान को आप अपनी जिंदगी का मकसद बना लें जिस इंसान या अधिकारी के पास नैतिक बन नहीं है वो कितनी उची कुरसी पर च दसरत मांजी श्रम और नियोजन संस्थान पटना के सभागार में किया गया था जहां माननी मंत्री ने अंचल अधिकारियों को विभाग के अभिभावक की हैसिय से संभोधित किया और उन्हें नैतिकता सदाचार और अच्छे आचरन का पाट पढ़ाया सरकारी दाईतों का निर्वान इमानदारी से करने का सबक सिखाया मंत्री ने कहा है कि राजस्व भूमी सुधार विभाग आम जनता से सीधा जुड़ा विभाग है कोई भी रहयत जो आप से मिलने आ रहे हैं उससे अच्छा बरताओ करे आप से नहीं होने वाले हैं तो विनम से मना कर दे क्योंकि विभाग के बारे में समाज में अच्छा संदेश जाना चाहिए जसमें आपकी भूमी का एहम है माननिय मंत्री ने बताया है कि विभाग द्वारा आम लोगों को दी जारी अधिकान सेवाएं ऑनलाइन है इसलिए इनके बारे में ठीक से जानकारी प्र मुटेशन प्लस और परिमारजन प्लस के बारे में बताया गया विभाग ने इसके जरी मुटेशन और परिमारजन में आम लोगों को कई सभूलियते दी है और अंचल कर्मियों को और जिम्मेदार बताया है तो आपको बता दे कि बैठक के दौरान तीन अंचल अधिकारी अपना लोगिन नहीं कर पाए इनके खला आरोप पत्रदायर करने का भी मिरने लिया गया है सचीव जै सिंग ने ये भी सपस्ट किया है कि अगली बैठक से पूर अगर सुधार नहीं दिखा तो दोसी अधिकारियों के खलाप कड़ी कारवाई की जाएगी बैठक में विभ आरी है क्योंकि जस तरह से लागातार लोगों के बीच से लिएकर समस्याएं उत्पन हो रही है लोगों के बीच में कई ऐसी भ्रांतियां जो है वो पैदा हो गई है जसे दूर करने की सरकार हर मुम्किन कोशिश करती नजर आ रही है इसलिए कर बीते दिनों एहम भैठक भ इसे और अच्छा और सुगम बनाने को लेकर हर मुम्किन कोशिश की है बावजूद इसके लागातार ये जो चीजे है वो आती नजर आ रही है ऐसे में बीते दुनों भी इसे लिएकर वैठक की गई थी तो वहीं आज ये बड़ी वैठक जो है वो की जा रही है और इसको पर कहा जा रहा है कि ये ऐसा विभाग है यहां से लोग सीधे तौर पर जुड़ते हैं ऐसे में किसी की तरह जो है वो समझ नहीं आती है तो आप बेशक मना कर दें लेकिन इसमें किसी तरह की कोई गड़बड़ी को बरदास्त नहीं की जाएगी इस तरह की बाते निकल कर सामने आ रही है तो फलहाल आपको बदा दे कि भूमी सर्वे को लेकर सरकार हर मुम्किन कोशिश करें कि लोगों के बी आपको बता दे कि भूमी सर्वे को लेकर जो तरह से लोगों के भीच घ्रांतियां है वो अब कम होती नजर जरूर आएंगी क्योंकि जस तरह से उनके निप्टारे को लेकर बड़े बड़े अधिकारी जो है वो इस दौर में लगाए गए हैं तो ऐसे में यही किया जा रहा है कि अब इस तरह की कोई दिक्कते जो है वो नहीं आएंगी तो फलाल ऐसी ख़ब्लों से अब्रेट रहने के लिए आप ज